शू टपोरी। <laughs> भाई नया लुक है मेरा, बहुत गंदा लुक है I know still but hey guys Divyansh welcome back to another episode of Football Daily और अगर भाई कैमरा थोड़ा सा हिल रहा हो तो मैं हिला नहीं रहा हूँ कुछ। जस्ट uh, भाई मेरा जो कैमरा स्टैंड है वो टूट गया है तो हाथ में पकड़ के मेरे को रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। बट डेडिकेशन देख रहे हो तुम? तुम्हारे लिए प्यार है यार यहाँ पे। लेकिन सबसे पहले आज की जो पहली अपडेट है वो आती है यहाँ पर अर्जेंटीना नेशनल टीम से। तो भाई तुमको पता है लियोनेल Messi इस समय इंटरनेशनल ड्यूटी पे हैं और ऐसे में जो उन्होंने लेटेस्ट फ्री किक मारी है चुम्बेश्वरी परफॉर्मेंस लेकिन अगेन वहाँ पर भाई यहाँ पर स्केलोनी ने ये चीज़ बताया है कि भाई जो लियोनेल Messi है वो टायर्ड हैं और इस समय थोड़े थके हुए हैं और उन्होंने ही यहाँ पर अपनी सब्सटीट्यूशन की डिमांड करी थी। ऐसे में यहाँ पर फैंस का एक डाउट था कि भाई आने वाला जो बोलिविया के अगेंस्ट मैच है, क्या वहाँ पर लियोनेल Messi शिरकत करेंगे? तो देखो सीन यहाँ पर यह कि अभी के लिए लियोनेल Messi जा चुके हैं अर्जेंटीना टीम के साथ, वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, स्टार्टिंग इलेवन में होंगे नहीं होंगे। स्केलोनी ने यहाँ पर ये अपडेट दिया है कि भाई वो Messi के साथ हम मैच से पहले डिस्कस करेंगे। मैच तेरह सितंबर को है तो आप कह सकते हो कि चौबीस घंटे पहले हमारे पास अपडेट आ जाएगी। इसी के साथ भाई अर्लिंग Haaland का काफ़ी अच्छा इंटरव्यू आया है जो कि सोशल मीडिया पे काफ़ी बस क्रिएट कर रहा है और उन्होंने यहाँ पर ये चीज़ कहा कि देखो यार मेरी और mbappe की जो rivalry है वो मैं क्रिस्टियानो Ronaldo और लियोनेल Messi वाली rivalry से कंपेयर नहीं करूंगा। वो इन्होंने इस चीज़ कहा है कि देखो सबसे पहले तो Ronaldo और Messi की जो rivalry है वो खत्म नहीं हुई है, क्योंकि वो अभी भी वही चीज़ तोड़ रहे हैं जो वो पिछले पंद्रह साल से तोड़ते हुए आ रहे हैं। तो अभी भी वो ग्लोबल स्टेज पे अपने आप को लीड कर रहे हैं, अभी भी वो यहाँ पर फुटबॉल की ग्लोरी को यहाँ पर हेडलाइन कर रहे हैं। उन्होंने यहाँ पर एक कहा कि देखो पहली बात तो मैं दूसरे प्लेयर्स को यहाँ पर ज़्यादा नहीं देखता हूँ, लेकिन हाँ Erling Haaland versus Kylian Mbappe एक rivalry बनेगी आने वाले टाइम में ग्लोबल स्टेज पे। बट अगेन ये कहना कि वो Messi और Ronaldo वाली rivalry पे आएगी, ये अपने आप में काफी ज्यादा वेक कमेंट है। देखो यहाँ पर अर्लिंग Haaland की दो चीजें, ह्यूमिलिटी और क्लेवरनेस। ह्यूमिलिटी इसलिए अच्छा आदमी है, हम्बल आदमी है भाई। देखो पहली बात तो मानता है कि Ronaldo Messi की rivalry पे नहीं आना है, he knows his stand और उसको पता है कि भाई यहाँ पर फुटबॉल फैंस को कैसे जीतते हैं। दूसरी चीज है भाई यहाँ पर क्लेवर। देखो यहाँ पर एक मैं एग्जांपल देता हूँ। सो नेमार के अगर रिगार्डिंग अगर मैं बात करूँ, मैं पढ़ रहा था और जब मैं उस पर थोड़ा सा बोलने की कोशिश कर रहा था, जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था, तो नेमार के रिगार्डिंग मैंने बोलते बोलते ये चीज़ मेरे को रियलाइज हुई कि नेमार को पता है लोग इसलिए भी ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं क्योंकि नेमार को लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि मैंने Messi Ronaldo के आसपास होना चाहिए, Messi Ronaldo के बाद नेमार ही होना चाहिए। And to be honest like world football की अगर मैं बात करूँ तो Messi और Ronaldo लाइक तुम्हारे हिसाब से कोई फर्स्ट हो सकता है, कोई सेकंड हो सकता है, लेकिन जो थर्ड प्लेस है वो बहुत नीचे आके थर्ड प्लेस होगा। And of course no disrespect, लेकिन स्टिल फर्स्ट और सेकंड यानी कि Messi और Ronaldo का जो लेवल है वो इतना ज्यादा ऊपर है कि थर्ड प्लेस अपने आप काफी नीचे आ जाता है। तो उसको पता है कि भाई यहाँ पर किलियन mbappe, अर्लिंग Haaland, एक तो पहली बात तो अभी इन्फेंसी यानी कि जस्ट अभी अभी जन्मे हैं इस rivalry में, इनको Messi Ronaldo वाली rivalry को रेप्लिकेट करने के लिए भी लगभग दस साल एक दूसरे से भिड़ना पड़ेगा, तब हम जाके कह सकते हैं कि ठीक है Ronaldo Messi की rivalry को थोड़ा सा यहाँ पर चैलेंज होता हुआ दिख रहा है।
इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट से। तो भाई इंडिया यहाँ पर फाइनली लेबनान से हार गई है तीसरे अटेम्प्ट में, और यहाँ पर लेबनान से हारने के बाद अब India Lebanon से नीचे आ गई, यानी कि 99 से खिसक के अब हम वर्ल्ड रैंकिंग में 102वें स्थान पे आ चुके हैं। पाँच पॉइंट का हमारा यहाँ पर घाटा हुआ है। और टू बी ऑनेस्ट यार मैं बताऊं, मेरे को तो लगता है कि सिर्फ इंडिया को अपने आप को ही ब्लेम करना चाहिए। और इराक के अगेंस्ट मैंने नहीं कहा था, लेकिन मैं लेबनान के अगेंस्ट मैच डे ब्लॉग तुमको शाम को या फिर कल सुबह मिल जाएगा, उसमें मैंने पूरे टाइम ये कहा है कि अब पोजिशनल स्विच एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। हमारे प्लेयर्स चांगटे की बात करूं, राइट विंग पे जो स्विच कर रहा था, मनवीर सिंह राइट विंग पे जो खेल रहा था, उसके बाद मैं आशीष राय की बात करूं या फिर निखिल पुजारी जो बाद में आए थे, मतलब अगर मैं ब्रैंडन फर्नांडिस की बात करूं, सहाल की मैं बात करूं, सबका जो पोजिशनल स्विच था, जो लाइक आईक्यू जो आप डेवलप करते हो कि आपको पिच पे कहां होना है, किस तरीके से अपने आप के साथ रोटेट करना है, एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। बट फुटबॉल ऐसा नहीं खेला जाता है, मतलब एटलीस्ट फुटबॉल ऐसा खेला जाता है, लेकिन फुटबॉल के रिजल्ट ऐसे नहीं शेप अप होते हैं। इंडिया क्यों हारी? क्योंकि आपने गोल्स नहीं स्कोर किए। आपने गोल्स नहीं क्यों नहीं स्कोर किए? Because आप यहां पर अटेम्प्ट्स ही नहीं ले रहे, और अगर आपने अटेम्प्ट्स लिए थे तो वो यहां पर इतने अच्छे नहीं थे। यहां पर अनवर अली के भाई एक दो शॉट्स थे, आ, लेकिन again that was poor shots थे। तो सुनील छेत्री को भी मैंने यहाँ पर मिस किया, काफी ज्यादा मिस किया। और बस वही वाली बात हो जाती है कि यार मतलब लाइक क्रिटिसाइज कैसे करूं यार मैं इस टीम को, लाइक इस टीम में कैरेक्टर है, इस टीम में वो एक इमोशंस अब मेरे को दिखता है, हर एक चीज़ मेरे को दिखती है इस टीम में, बट कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म तो आना चाहिए। और क्रिटिसिज्म कल मेरे को ये लगता है कि भाई they have to work hard, मतलब भाई तीन गुना चार गुना अपने आप को प्रिपेयर कर लो, क्योंकि अगर Sunil Chhetri is not going to be here forever, Sunil Chhetri के बाद क्या होगा इस टीम का मेरे को नहीं पता। कल छेत्री होते तो भाई ऑफकोर्स डेफिनेटली हम शॉट्स ऑन टारगेट लेते। अगर लेबनान की बात करें, फेजेस में पोजीशन कंटेन कर रहे थे, ठीक है, लेकिन उनके जो चांसेस थे वो फिर भी इंडिया से ज़्यादा थे। एक हेडर था जो कि गुरप्रीत के बिल्कुल लाइक लाइक गुरप्रीत ने हार मान ली थी, बट वो गोल पोस्ट के पीछे गया। एक वो बाइसाइकिल किक थी, अच्छी थी। At times match day blogs में देखना, मैं बहुत गाली दे रहा था, आ, लेकिन ठीक है, मतलब this was very poor campaign. मतलब ये किंग्स कप वाला कैंपेन तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा खराब था। और बकचोदी मत करना अगर तुम में से किसी ने लिखा कि मैं पनौती हूँ। इसी के साथ यार भाई बात करते हैं अब थोड़ी सी manchester united की। तो भाई यूनाइटेड ने फाइनली अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट दे दिया है कि भाई Antony अब यहाँ पर इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम के लिए एब्सेंस ले रहे हैं, जब तक उनका ये जो एलिगेशन वाला ड्रामा है वो खत्म नहीं होता। जो इस पूरे मामले में लेटेस्ट डेवलपमेंट हुआ है वो ये ऑफकोर्स है manchester united का ऑफिशियल स्टेटमेंट है, लेकिन इसी के साथ यहाँ पर Antony ने भाई एक इंटरव्यू दिया है ब्राजीलियन मीडिया को, और इसको क्रिटिसाइज भी किया जा रहा है, लेकिन काफी लोग इसको सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि लोग मानते हैं कि भाई ठीक है, तेरे को अपने साइड ऑफ द स्टोरी भी बतानी पड़ेगी। अब सीन यहाँ पर यह है कि शायद से भाई देखो रूल्स के हिसाब से कोई भी क्लब एक प्लेयर को चौदह दिन के लिए सस्पेंड कर सकता है जिसमें उसको कोई भत्ता वत्ता नहीं मिलता, लेकिन चौदह दिन के बाद भाई उसको पैसे देने देने पड़ेंगे, और आप उसको टीम में खिलाओ ना खिलाओ, लेकिन आप उसको पैसे दोगे। तो आप कह सकते हो कि दो हफ्ते की सैलरी काट ली Antony की, लेकिन दो हफ्ते बाद यहाँ पर देखते क्या होता है क्या नहीं होता है।
इसके रिगार्डिंग भाई देखो मैं ये हूँ कि मैं अभी कमेंट नहीं करूंगा जैसा मैंने ग्रीनवुड वाले केस पे करा था। हाउएवर यहाँ पर अब व्हाट्सएप की चैट्स और कुछ इमेजेस आ गई हैं, तो Antony के लिए मुद्दा यहाँ पर थोड़ा सा टफ बनता जा रहा है। Antony ने अपने इंटरव्यू में कहा भी है कि जेलसी थी, रिलेशन में जो भी था सब वर्बल था, फिजिकल असॉल्ट नहीं हुआ है। लेकिन हमको नहीं भूलना चाहिए कि पहली जो गैब्रिएला कवाली है उसके अलावा भी दो लौंडिया और हैं, मतलब दो लड़की और हैं, उन्होंने भी यहाँ पर सेक्सुअल अब्यूज़ का, डोमेस्टिक वायलेंस का पहली वाली बंदी ने करा है, लेकिन बाकी की जो दो सेटिंग्स हैं उन्होंने यहाँ पर सेक्सुअल अब्यूज़ का केस डाला है। तो ये देखने वाली बात है भाई किस तरीके से काम होगा। यूनाइटेड का स्टैंड कंफ्यूजिंग है, बट क्या कर सकते हैं, यूनाइटेड इस समय भाई ये <laughs> डोमेस्टिक ने छपरियों के बीच में ऐसी चल रही है इस समय। खैर इसी के साथ बात करते हैं Germany नेशनल टीम से, जहां पर हंसी फ्लिक को सैक कर दिया गया है। देखो Germany के साथ ना पता है प्रॉब्लम क्या आ रही है, Germany के साथ अभी प्रॉब्लम ये आ रही है कि Germany इस पॉइंट ऑफ टाइम पे दो चीज़ों से गुजर रही है। पहला है आइडेंटिटी क्राइसिस। सोचो जर्ड मुलर की बात करें, थॉमस मुलर एक टाइम पे अभी भी है थॉमस मुलर, बट अगेन वो वाला मुलर, अगर हम यहाँ पर लाइक वॉलर की बात करें, अगर Germany के लाइक टोनी क्रूज की बात करें, लाइक इतने बेहतरीन बेहतरीन प्लेयर्स थे, नॉयर वगैरह की बात करें, जो लेजेंडरी टीम थी Germany, वो वो लाइक वो वाली थी ना थी जैसे बायर्न का एक एक रूथलेसनेस होता था, ब्रूटलनेस आती थी। हंसी फ्लिक के अंडर कहीं ना कहीं Germany ने कभी कोई आइडेंटिटी ली ही नहीं, मतलब हमेशा से एक तो वो है कि टीमो वर्नर की बात करें, काय हैवर्ट्स की बात करें, एक आइडेंटिटी नहीं है किस तरीके से खेलती है टीम। इनका नेशनल पूल, दूसरा नेशनल पूल, लाइक आप प्लेयर्स, अब एक Germany like of course Bundesliga के प्लेयर्स हैं, बड़े बड़े प्लेयर्स हैं इनके पास, लेरॉय साने है, यहाँ पर ग्नाब्री है, जोशुआ किमिच है, गोरेट्स्का है, बट आपका जो नेशनल पूल है आप क्या डेवलप कर रहे हो, आप श्लॉटर बैक को लेफ्ट बैक खिला रहे हो, आप यहाँ पर जोशुआ किमिच के साथ अच्छी परफॉर्मेंस नहीं डालवा पा रहे हो। तो वो चीज़ है कि Germany कहीं ना कहीं एक तो ऑफ the pitch जो इनके ड्रामेज होते हैं लाइक उसमें बहुत कंट्रोवर्सीज हो जाती है। दूसरी चीज़ है आपकी ऑन पिच परफॉर्मेंस, पिछले सोलह मैचेस में से सिर्फ चार मैच आप जीते हो, जिसमें से वर्ल्ड कप में आप ग्रुप स्टेज में बाहर हो गए। हमको नहीं भूलना चाहिए कि यहाँ पर यूरोज में यूरोज में भी जब इंग्लैंड ने उनको बाहर किया था तब जोचिम लो को उन्होंने सैक किया था। तो हंसी फ्लिक ने चीज़ों को संभालने, वो कहते हैं जैसे जावी ने चीज़ों को संभाला है, जावी ने जिस तरीके से शिप को संभाला था, जैसे एंसेलोटी ने रियल मैड्रिड में शिप को संभाला था, खैर उसने तो शिप उड़ाई दी थी बिल्कुल, हाँ चैंपियन लीग जितवा के। हंसी फ्लिक ने चीज़ों को और ख़राब ही किया है, ऐसा लग रहा है कि हंसी फ्लिक एक डूबते जहाज में और छेद कर रहा है। तो वो वाली चीज़ है कि भाई ठीक है, अभी I think इनको देखना पड़ेगा कि भाई आपका जो आइडेंटिटी है वो कहाँ गई, Germany की आइडेंटिटी कहाँ है भाई, आपके नेशनल पूल प्लेयर्स को आप कैसे यहाँ पर डेवलप करने वाले हो। आपका एक स्ट्राइकर चाहिए, you need a defence, you need a centre, आपको पूरा ओवरऑल चाहिए। और ये ऑफकोर्स मैं ये नहीं कहूँगा कि हंसी फ्लिक की सारी गलती है, लेकिन मैं कहूँगा कि it's it's a sacking worth it. मतलब ऑफकोर्स कहना नहीं चाहिए क्योंकि जॉब खो रहा है अपनी, बट वर्थ it था भाई, नहीं हो चल रहा था काम। खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अपनी लास्ट अपडेट की। और भाई रूबियालस ने यहाँ पर स्पेनिश एफए से रिजाइन कर दिया है और यूएफए के वाइस प्रेसिडेंट से भी उन्होंने यहाँ पर रिजाइन कर दिया है। करना ही था। असल में बात ये थी कि रूबियालस के रिगार्डिंग भाई प्रॉब्लम ये थी कि रूबियालस क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है, सबका अपना परसेप्शन है, ग्रे एरिया में हम आ जाते हैं वहाँ पर, लेकिन भाई बंदा इगोइस्टिक है, एरोगेंट साउंड करता है, वो बहुत दिक्कत की बात है। काफ़ी लोग कह सकते हैं कि हरमोसो की अगर बात करें, अब लौंडिया की बात करें तो लौंडिया ने जब पुच्ची पच्ची करी थी तो तब तो ज़्यादा कुछ नहीं था, लेकिन जब लौंडिया को दिखा कि भाई इस पर ज़्यादा हल्ला कट गया है तो लौंडिया ने फिर अपना रंग बदल दिया। अगेन इसके रिगार्डिंग मैं कहूँगा कि यार देखो, लाइक लाइक अगर आप, आप एक गर्ल्स के, अगर एक लड़की के पर्सपेक्टिव से देखते हो तो वहाँ पर आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी they are helplessness in majority of the cases, उनके पास पावर ही नहीं होती है, तो उनको अपने चेहरे पे एक फेक स्माइल रखने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। Again I am not judging someone, but मेरे को लगता है कि हरमोसो की अगर हम बात करें तो उसको नहीं लगा था कि इतना बड़ा ड्रामा हो जाएगा, और या फिर उसको ये लग रहा था कि अगर मैं सामने से कुछ चीज़ लाइक इनिशिएट करती हूँ तो भाई लाइक ऑफ कोर्स रूबियालस का कोई पहला मुद्दा नहीं है, रूबियालस बहुत टाइम से ड्रामा करता हुआ आ रहा है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं उसको लग रहा कि भाई ठीक है कुछ होगा भी नहीं, मेरे को मदद भी नहीं मिलेगी और मेरा कट भी जाएगा, तो ये सीन था। But thank you so much guys for watching this episode. अगर आपको एपिसोड पसंद आया तो एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको इसी तरह फुटबॉल से रिलेटेड एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल पर मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tuned, stay fair and I will see you guys in the next episode.